Hello नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कृषि विभाग के तरफ से एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो चलिए देख लेते हैं इस नोटिफिकेशन में यहाँ पे लिखा हुआ है गैर शैक्षणिक पदों पर भर्ती के संबंध में सूचना। देखिए सहायक के लिए 36 पद है टोटल और लेखापाल के लिए 15 पद है और Computer ऑपरेटर की बात करें तो इसके लिए 10 सीट है और प्रयोगशाला अनुचर की सीट छप्पन है और चालक के 15 सीट है और लिपिक सह Computer ऑपरेटर का 10 सीट है और गार्डनर का 5 सीट है। तो दोस्तों बता दें, चलिए आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके आप लोगों को डिटेल नोटिफिकेशन डाउनलोड करके आप लोगों को विस्तारित से आप लोगों को बताते हैं। तो सिंपल सा अपना मोबाइल फ़ोन में कोई सा ब्राउज़र ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च बार में सर्च करेंगे B A U S A B O U R dot A C dot in. जैसे ही सर्च कीजिएगा, सर्च करने के बाद सर्च करने के बाद इसका ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद मोबाइल को यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके डेस्कटॉप मोड कर लेना है दोस्तों। स्क्रॉल करने के बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है 27 अप्रैल 2023 को नोटिफिकेशन जारी किया गया है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा डिटेल में। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद देखते हैं क्या इसमें लिखा गया है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ बिहार कृषि विश्वविद्यालय की तरफ से यह नोटिफिकेशन निकाला गया है, सबौर भागलपुर, और विज्ञापन संख्या चार दो हज़ार तेईस को निकाला गया है और छब्बीस चार दो हज़ार तेईस को यह नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और इसमें बता दें क्या लिखा हुआ है, बिहार कृषि विश्वविद्यालय सबौर के अंतर्गत विश्वविद्यालय मुख्य दोस्तों स्नातकोत्तर विभाग एवं इसके अंतर्गत महाविद्यालय संस्थान के विभिन्न गैर शैक्षणिक पदों पर सीधी भर्ती के लिए लिखित प्रतियोगिता परीक्षा, कौशल परीक्षण, स्किल टेस्ट, Computer परीक्षा एवं साक्षात्कार के आधार पर नियुक्त हेतु सुयोग्य अभ्यर्थी से विहित पत्र में आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। आवेदन प्रारूप एवं विस्तृत जानकारी विश्वविद्यालय के वेबसाइट इतना इतना पर दिनांक अट्ठाईस चार दो हज़ार तेईस से डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए दोस्तों नीचे देख लेते हैं आवेदन कब से स्टार्ट हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे आवेदन करने की प्रारंभ तिथि है अट्ठाईस चार दो हज़ार तेईस और आवेदन करने की अंतिम तिथि है उन्नीस पाँच दो हज़ार तेईस और उचित माध्यम द्वारा आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि है पाँच छः दो हज़ार तेईस। और देखिए यहाँ पे दोस्तों कोटिवार रिक्तियों की औपबंधिक संख्या दिया हुआ है। यहाँ पे यहाँ पे कोटि वाइज सीटें रिक्तियाँ दिए हुए हैं। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, इसे आप लोग अच्छा से रीड कर लीजिएगा। नीचे स्क्रॉल करते हैं। स्क्रॉल करने के बाद देखिए यहाँ पे क्या बोला गया है, चयनित अभ्यर्थी को विश्वविद्यालय मुख्यालय अथवा महाविद्यालय में प्रतियुक्त पद स्थापित करने का पूर्ण अधिकार विश्वविद्यालय प्रशासन का होगा। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आवेदन भरने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थी को निम्नतम शैक्षणिक तकनीकी योग्यता होनी चाहिए। आवेदन भरने के समय आवेदन को आवेदन पत्र के विहित क्रम में शैक्षणिक तकनीकी योग्यता के संबंध में पूर्ण सूचना देना अनिवार्य होगा।
और देखिए हर एक पद के लिए योग्यता क्या क्या है दोस्तों। तो वेतन स्तर की बात करें तो देखिए वेतन स्तर कितना से कितना है। और देखिए सहायक के लिए योग्यता क्या है, किसी मान्यता प्राप्त संस्थान विश्वविद्यालय से स्नातक समकक्ष डिग्री एवं Computer में डीसीए आवश्यक होगा। और लेखापाल की योग्यता क्या है, तो किसी मान्यता प्राप्त किसी मान्यता प्राप्त संस्थान विश्वविद्यालय से स्नातक समकक्ष डिग्री एवं न्यूनतम एवं वर्ष का Computer डिप्लोमा होना चाहिए। लेखापाल के भी लिए Computer का डिग्री होना चाहिए कम से कम एक साल का। उसके बाद Computer ऑपरेटर, Computer ऑपरेटर के लिए योग्यता क्या है, तो इसमें बोला किसी मान्यता प्राप्त संस्थान या विश्वविद्यालय से स्नातक समकक्ष डिग्री Computer में डीसीए तथा Computer टंकन अंग्रेजी हिंदी की गति 40 से 30 शब्द प्रति मिनट होना चाहिए। Computer ऑपरेटर की बात करें तो दोस्तों इसमें एक साल के कम से कम डीसीए होना चाहिए। उसके बाद Computer टाइपिंग होना चाहिए, कम से कम गति होना चाहिए 40 से 30 शब्द प्रति मिनट होना चाहिए Computer ऑपरेटर के लिए। उसके बाद प्रयोगशाला, देखिए प्रयोगशाला के लिए क्या है योग्यता। प्रयोगशाला के लिए दसवीं उत्तीर्ण एवं दसवीं उत्तीर्ण एवं शारीरिक रूप से स्वस्थ एवं साइकिल चलाने की योग्यता अनिवार्य है तथा महिला को साइकिल चलाने की। उसके बाद चालक के लिए देखिए योग्यता क्या है। चालक के लिए मैट्रिक अथवा समकक्ष छोटे वाहन चलाने की अनुज्ञप्ति व्यावसायिक होना चाहिए। और चयनित अभ्यर्थी को दो वर्ष के अंदर भारी वाहन चालक एच एम वी का लाइसेंस प्राप्त करना होगा। और, और देखिए अब लिपिक सह Computer ऑपरेटर का योग्यता क्या है। किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान विश्वविद्यालय से स्नातक समकक्ष डिग्री Computer में, इसमें भी एक साल का डिग्री माना जाता है डीसीए का। और Computer टंकन अंग्रेजी हिंदी गति 40 प्रति मिनट और 30 शब्द प्रति मिनट, इसमें भी टाइपिंग होना चाहिए लिपिक सह Computer ऑपरेटर में। उसके बाद गार्डनर में देखिए क्या बोला है, गार्डनर का योग्यता क्या है। दसवीं उत्तीर्ण एवं शारीरिक रूप से स्वस्थ एवं साइकिल चलाने की योग्यता अनिवार्य है तथा महिला को साइकिल चलाने की छूट दी जाएगी। गार्डनर का योग्यता है दसवीं पास और साइकिल चलाना होना चाहिए और शरीर में स्वस्थ रहना चाहिए। और नीचे देखिए क्या बोला है नोट में, गार्डनर पद हेतु बिहार कौशल विकास मिशन बीएसडीएम द्वारा प्रदत्त डोमेन माली प्रशिक्षण प्राप्त अथवा किसी सरकारी अर्ध सरकारी संस्थान से छः माह का माली प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थी को प्राथमिकता दी जाएगी। बता दें दोस्तों, कौशल विकास योजना के तहत जो आप माली के कोर्स किए होंगे बीएसडीएम के तहत, तो उसको प्राथमिकता दी जाएगी, छूट दी जाएगी। दोस्तों यहाँ पे लिखा गया है, आवेदन करते समय आरक्षण का दावा करने वाले पिछड़े जाति एवं अत्यंत पिछड़े जाति अभ्यर्थी के पास निम्नांकित प्रमाण पत्र अनिवार्य रूप से होना चाहिए, जैसे जाति प्रमाण पत्र, अस्थायी निवास, मूल निवास, डोमिसाइल प्रमाण पत्र, क्रीम लेयर रहित प्रमाण पत्र, अविवाहित विवाहित महिला अभ्यर्थी के लिए अपने पिता अस्थायी पता से निर्गत प्रमाण पत्र। और तो बता दें दोस्तों, आप लोग को जाति आवास निवास ये सब करेंट बनवा लेना चाहिए और क्रीम लेयर बनवा लेना चाहिए, आप लोग बनवा लीजिएगा। ऐसा जानकारी था दोस्तों कृषि विभाग के तरफ से जो न्यू वैकेंसी निकले हुए थे। और बता दें ये फॉर्म जो है ऑफलाइन भरा जाएगा डाक के माध्यम से।
तो आप लोग को हम नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे आप लोग ऑफलाइन फॉर्म कैसे फिल कीजिएगा, आप लोग को लाइव प्रूफ करके और लिफाफा में कैसे आप लोग डाल के डाक के द्वारा भेजिएगा, उसके लिए हम वीडियो बना देंगे। दोस्तों बता दें आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा तो दोस्त लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी न्यू वैकेंसी न्यू अपडेट आप तक मिलते रहें। Thank you दोस्त, फिर मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ।